गधा जो गाएगा। एक बार जंगल में एक जंगली गधा रहता था। उसका कोई दोस्त नहीं था और वह बिल्कुल अकेला रहता था। एक दिन वहां से गुजर रहे एक सियार की नज़र गधे पर पड़ी। वह गधे के पास गया और बोला, क्या बात है मेरे प्यारे साथी, तुम इतने उदास क्यों दिख रहे हो? गधा सियार की ओर मुड़ा और बोला, मेरा कोई दोस्त नहीं है और मैं बहुत अकेला हूँ। ठीक है, चिंता मत करो, मैं आज से तुम्हारा दोस्त बनूंगा, सियार ने उसे सांत्वना दी। उस दिन से गधा और सियार बहुत अच्छे दोस्त बन गए। उन्हें हमेशा एक साथ देखा जाता था। एक चांदनी शाम को सियार और गधा जंगल में घूम रहे थे। वह एक ठंडी और सुखद शाम थी। जैसे जैसे वे आगे बढ़ते गए, वे जंगल की सीमा से लगे एक गांव के बाहरी इलाके में पहुंचे। उनके सामने फलों के पेड़ों का एक झुरमुट था। आह, देखो, फल कितने अद्भुत और स्वादिष्ट लग रहे हैं, गधे ने कहा। चलो उनमें से कुछ खाते हैं। ठीक है, सियार ने कहा, लेकिन चलो इसे बहुत शांति से करें। वे बगीचे में घुस गए और चुपचाप फल खाने लगे। भरपेट खाने के बाद वे खुश और संतुष्ट होकर एक पेड़ के नीचे लेट गए। गधे ने कहा, वह स्वादिष्ट था, लेकिन आज रात कुछ कमी है। वह क्या है? सियार ने पूछा। क्यों, बेशक संगीत, गधे ने थोड़ा आश्चर्यचकित होकर उत्तर दिया। सियार ने पूछा, हम संगीत कहाँ से लाएंगे? गधे ने कहा, क्या आप नहीं जानते कि मैं एक निपुण गायक हूँ? सियार घबरा गया। याद रखना, हम एक बगीचे में हैं। अगर किसान ने हमारी बात सुन ली तो हम मुसीबत में पड़ जाएंगे। अगर तुम गाना चाहते हो तो हमें यहाँ से चले जाओ, उसने गधे को सलाह दी। तुम्हें लगता है कि मैं गा नहीं सकता, है ना? गधे ने आहत स्वर में पूछा। जब तक तुम मेरी बात नहीं सुनोगे तब तक रुको। सियार को एहसास हुआ कि गधा उसकी अच्छी सलाह मानने को तैयार नहीं था। वह दूर चला गया और पेड़ों के झुरमुट के पीछे छिप गया। गधे ने अपना सिर पीछे फेंका और अपना गाना शुरू कर दिया। वह, अरे, हाय हाय, उसने जोर से चिल्लाया। जोर जोर से चिल्लाने की आवाज़ सुनकर किसान लाठियां लेकर दौड़ पड़े और मूर्ख गधे को इतनी जोर से पीटा कि गधे का पूरा शरीर दुखने लगा। किसानों के जाने के बाद सियार अपने दोस्त के पास गया। उसने कहा, क्या ये वह पुरस्कार है जो आपने अपनी गायकी के लिए जीता है? आहत और शर्मिंदा गधे ने उत्तर दिया, वे अच्छे संगीत की सराहना नहीं करते। सियार ने उत्तर दिया, ऐसा तब होता है जब आप किसी अच्छे दोस्त की सलाह नहीं सुनते। मुझे उम्मीद है कि आपने सबक सीख लिया होगा।